प्रतिपक्ष तेजस्वी आदब लगातार मुख्यमंत्री नितीश कुमार को निशाने पर लेते नजर आते हैं तेजस्वी आदब चाहे मजदूरों के पलायन का मुद्दा हो या फिर कोरोना काल में ब्रस्टाचार का मुद्दा हो गोटाला का मुद्दा हो हर एक मुद्दे को लेकर के नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादब मुख्यमंत्री नितीश कुमार पर हमला बर है इस बीच आज RJD के विधायक रिशी कुमार नितीश कुमार पर निशाना साथते नजर आए जीहां ओबरा विधानसवा सीट से रिशी कुमार विधायक है RJD के उन्होंने मुख्यमंत्री नितीश कुमार पर हमला बोला है रिशी कुमार ने एक फोटो शेर किया है अपने ट्विटर हैंडल से एक बुजर्ग महला की तस्वीर उन्होंने शेर की है इस तस्वीर में एक बुजर्ग महला तेजस्फी आदब को गले लगाते हुए आशिरबाद देती नजर आ रही है आरजेरी विधायक ने ट्विट में लिखा है कि एक मा की ममता से बड़ा धर्ती पर कुछ नहीं होता ये ममता, ये प्यार, ये आशिरबाद सबके नसीब में नहीं होती, मुख्य मंत्री महौद है जी हाँ, रिशी कुमार पुर्व केंद्रे मंत्री कांती सिंग के बेटे हैं और विहारा आरजेरी का प्रमुक चहरा है विधान सबाचुनाग 2020 में आरजेरी ने विरेंदर कुमार सिंधा का टिकेट काट कर रिशी कुमार को ओबरा सीट से उमिद्वार बनाया था रिशी कुमार के अस्थानिये नहीं होने के कारण उन्हें अच्छा खासा विरोध भी जेलना पड़ा था रिशी कुमार ने ओबरा सीट से 63,662 वोटों के साथ जीत दर्च की थी इन दिनों नितीश कुमार विहार सरकार में भरस्टा चार मुद्दे को लेकर के लगाता विपक्ष के निसाने पर है सूत्रों की मानों तो मंत्री और वरिष्ट अधिकारियों के बीच अधिकारियों के तबादले को लेकर के पेच फस गया था जिसकारन यह वखेरा खड़ा हो गया जिससे अब सरकार की किरकिरी हो रही है इसे लेकर के नेता प्रति पक्षुते जिस्वी आदम ने भी नितीश कुमार पर हमला बोला ट्विट करते हुए हमला बोला और लिखा की बिहार में ब्रश्टाचार रूपी गंगा ने तवाही मचाई हुई है खुद मंतरी और सत्ताधारी MLA खुलेयां स्विकार कर रहे हैं कि विनारिस्वत दिये कोई बाबु साहे वो अधिकारी काम नहीं करते बिहार में सरकार है ही नहीं ब्रश्टाचारी, कुर्सी, लोलुप, सिधान्त ही और अराजक तत्व राजे को चला रहे हैं तेजस्वी आदव नहीं ये ट्वीट करते हुए कहा और तेजस्वी आदव के साथ साथ रिशी कुमार भी मुख्यमंतरी निर्देश कुमार पर आज हामला बढ़ने चला है अगर आपको ये ख़बर अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को जोड़ सब्स्राइब कीजेगा, फेस्बूप पेज को भी लाइक और फॉलो कीजेगा, धन्यवाद